Do you think कि सबको हर एक कॉमनर जो है उनको अपने सेल्फ डिफेंस के लिए गन खरीदना अलाउ करना चाहिए?
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कभी आपने सोचा कि हर एक कॉमनर के पास में गन क्यों नहीं है? अठारह जिसको अंग्रेज लोग रिवोल्ट बोलते हैं और हम लोग पहले जंग आज़ादी कहते हैं, उसमें एक कारण ये था कि हिंदुस्तानी कॉमन इंडियन वो अपनी रक्षा सुरक्षा के लिए इंडिपेंडेंट आत्मनिर्भर था। उसकी दीवार पर तलवार टंगी रहती थी और अपनी रक्षा के लिए वो कभी भी उसको निकाल कर अपनी रक्षा सुरक्षा कर सकता था। जब ये चिंगारी भड़की तो इसी तलवार ने आक्रमण का आ, रोल इख्तियार कर लिया। अंग्रेज़ों ने उसके बाद इंडियन आर्म एक्ट बनाया।
हम्म।
इंडियंस को अब तलवार टांगने के लिए लाइसेंस की ज़रूरत पड़ने लगी। आपके पास वो जो पावर थी वो आपसे ले ली गई। अब इसको आप डिबेट किसी भी तरीके से कर सकते हैं। क्या ये पावर वापस दे देनी चाहिए? अगर हम सब गन कैरी करेंगे और सबके पास गन होगी तो यस, अगर मेरे पास हथियार है तो उससे क्या फीलिंग आती है आपको? एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी आती है। तो अगर उस लेंस से देखा जाए तो सबके पास एक एक हथियार होना चाहिए। बट उसका दूसरा साइड भी है, सबके पास हथियार हो गया, रोड पे चल रहे हैं साहब, थोड़ी सा झगड़ा हुआ, गाड़ी से गाड़ी टकराई,
हम्म। निकाल दी।
और ऐसा अभी भी हो ही जाता है और बहुत होता है।
हाँ हाँ हाँ।
नॉर्थ इंडिया में तो काफ़ी होता है, I don't know Mumbai में होता है कि नहीं होता। रोड रेजेस के केसेस तो हम सुनते रहते हैं।
I feel I feel the same way. I think कि दैट
तो again you have to balance it out. But my point of view is कि अब इसका, इस पूरे आर्ग्यूमेंट का टेक अवे क्या है?
हम्म।
तो क्या आप ने लोगों को, लोगों के पास हथियार रखने से रोक लिया है? इसका जवाब अगर आपको अपने आप से लेना है तो मैं सवाल पूछूंगा कि गुजरात के अंदर प्रोहिबिशन है, वहां पे दारू नहीं मिलती है, तो क्या गुजरात में दारू नहीं मिलती है?
है ना? क्या आपका ताल्लुक महाराष्ट्र से है? I don't know Maharashtra का क्या हिसाब किताब है, बट यूपी बिहार में कोई एक ऐसा घर, कोई एक ऐसा गांव जहां पर कंट्री मेड हथियार ना हो, कोई
इतना ज़्यादा ओपन और पॉपुलर है वहाँ।
हर अभी तो कम हो गया। देखो ये ये सारी चीज़ें ऐसे होती हैं, जब स्टेट ने सिक्योरिटी आपको देना शुरू कर दिया, इलीगल वेपन कम हो गए,
हम्म।
अब कोई नहीं रखता, कम कम हो गया।
अब यूपी में बहुत कम है। हम्म।
लेकिन एक टाइम था जब हर एक के घर में कहीं ना कहीं वो अनाज रखा हुआ है खूब सारा, उसके अंदर एक लोडेड अंदर रखा हुआ है, you never know कब जरूरत पड़ जाए।
छुपा के।
तो इलीगल वेपन्स जितने जो क्राइम होता है इलीगल वेपन से ज़्यादा होता है। इसको आम भाषा में कट्टा बोलते हैं, कट्टे से होता है ना, बहुत होता है, दुनिया भर का होता है।
हम्म।
अब इलेक्शन आने वाले हैं तो देखिए इनका इनका इस्तेमाल भी बढ़ता है।
हम्म।
तो क्यों ना अब जो इलीगल वेपन होता है उसमें अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना,
हम्म।
लेकिन लीगल वेपन होगा तो उसमें अकाउंटेबिलिटी है। तो क्यों ना ऐसी प्रक्रियाएं रखी जाएं कि आदमी को इलीगल हथियार खरीदने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये इस चीज़ के ऊपर एक डिबेट होनी चाहिए, इन्फॉर्म लोग इसके ऊपर बात करें। और मेरा पर्सनल ये मानना है कि अगर लीगल वेपन आपके पास में होगा तो आपकी अकाउंटेबिलिटी होगी, क्राइम, गन रिलेटेड क्राइम कम होगा।